नमस्कार, RK Dangi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में एक बड़ा अपडेट लेके आ रहे हैं। मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने जो परीक्षा होने वाली थी 18 और 19 मई को, उसकी नई डेट जारी कर दी है। वो अब 6 अगस्त और 7 अगस्त को परीक्षा होगी। पूरा वीडियो देखिएगा आप, इसमें हम पूरी डिटेल आपको बताएंगे। और इस वाले जो टाइम टेबल से आगे आने वाली जो और भी परीक्षाएं, आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर है, ग्रुप 3, ग्रुप 4, इन पर क्या असर पड़ने वाला है। ये वाली जो परीक्षा आपकी थी ग्रुप 1, सब ग्रुप 1 और साथ ही साथ ये परीक्षा थी ग्रुप 2 सब ग्रुप 1 की। अगर इसी की हिंदी में बात करें, समूह 1 उपसमूह 1, समूह 2 उपसमूह 1, ये भर्ती परीक्षा होने वाली थी। इसमें आपका ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी था, सहायक गुणवत्ता नियंत्रक था और साथ ही साथ सबसे ऊपर जो था प्रबंधक गुणवत्ता वाला वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी। ये वाली परीक्षा की तिथि उन्होंने चेंज कर दी, यानी कि 6 और 7 अगस्त को होगी। लेकिन दोस्तों ये वाली तिथि से अब आपको जो मैं बताने जा रहा हूँ वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अब ये वाली जो डेट देने से इससे ये चीज़ क्लियर हो गई, जो अभी कंपनी ने जिनने भी एग्जाम कंडक्ट कराया प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड को, शायद वो कंपनी तो नहीं कराएगी जिसके पास ऑलरेडी टेंडर था। नई कंपनी को टेंडर दिया जाएगा और ये उन्होंने लगभग 2 महीने का समय ले लिया। अभी आप देखो मई पूरा रहा, मई बचा हुआ है, मई के बाद फिर आपका आधा मई बचा है, फिर जून जुलाई, मतलब ये 2.5 महीने के आसपास उन्होंने बाद का टाइम टेबल दिया। अभी पता 2.5 महीने के बीच में भी ये दे सकते थे, मई में ही एग्जाम करा सकते थे, जून में करा सकते थे, जुलाई में, लेकिन नहीं करा है। अभी इनके पास कोई भी तैयारी नहीं है। नई कंपनी को टेंडर मिलेगा, नई कंपनी क्वेश्चन बैंक फिर से बनाएगी और फिर तरीके से एग्जाम होगा। तो आपकी सारी की सारी जो पेपर है, परीक्षाएँ हैं, वो आगे खिसक जाएंगी। अब मैं बता देता हूँ आपको, अब आप देखिएगा अभी आपकी जो और आने वाली एग्जाम कौन सी थी, ग्रुप 4 की भर्ती थी, वो भी आपकी अब इसके बाद ही होगी, अगस्त के बाद होगी, बीस आप बीस बाईस अगस्त को इसकी एग्जाम हो सकती है। इसी हिसाब से अगर आप बात बात करें कौशल विकास वाला जो आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर है, इसकी मई में प्रस्तावित है, ये भी फिर सितंबर अक्टूबर में चली जाएगी। और बाकी जितनी भी जो भी परीक्षाएँ देखिएगा, अभी उनको मेन जो एग्जाम कराना था प्रस्तावित था, जिसका मतलब उन्होंने फॉर्म भरना भी स्टार्ट कर दिया था, ये सबसे ऊपर जो आप देख रहे हैं उपयंत्री वाला, उपयंत्री की परीक्षा होगी, मतलब वो सितंबर में हो जाएगी, फिर ग्रुप 4 की होगी, ग्रुप 4 के बाद फिर आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर की, मतलब कि आपको 4-5 महीने अभी तैयारी का टाइम मिल गया है। और बाकी इससे रिलेटेड मैं समय समय पर सबसे पहले अपने चैनल पर ऑथेंटिक और सही जानकारी लेके आता हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें और इस वीडियो को अभी के अभी शेयर कर दें, जिससे सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। ये मैं दावे के साथ आपसे कह सकता हूँ कि अभी जो परीक्षाएं होंगी यहाँ की, जितनी भी वेट आपको इंतजार था, वो 6 और 7 अगस्त के बाद ही डेट में होंगी, क्योंकि ये परीक्षा का फॉर्म भी भरा गया और भी लेट हो सकती है अगर कंपनी नई होगी क्वेश्चन बैंक बनाने वाली और एग्जाम लेने वाली। नई कंपनी को जब तक टेंडर नहीं मिलेगा, जब तक वो परीक्षा की तैयारी नहीं करेगी तब तक एग्जाम नहीं हो सकता है। तो इसलिए अब आपको क्या करना है, आपको अधिक से अधिक ये आपको अपना ट्वीट करके और ये आपको कोशिश करना है कि आप सरकार पर या जो भी है प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है, सामान्य प्रशासन विभाग पर दबाव बनाएं कि वो जल्दी से जल्दी एग्जाम करे, एटलीस्ट फॉर्म भरवाना तो स्टार्ट कर ही दे। ये आपको मेन कोशिश करना है। जो भोपाल के आसपास जो लोग रहते हैं वो वहाँ जाके आवेदन दें, आरटीआई लगाएं, जो भी आपको कर सकते हैं कोशिश वो ज़रूर करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।